प्यारे बच्चों, आज हम 1857 की क्रांति के क्या परिणाम हुए इसके बारे में जानेंगे। चूँकि हम जानते हैं कि 1857 की क्रांति असफल रह गई थी, लेकिन इसके कुछ परिणाम निकलकर सामने आए थे, तो वही हम इस वीडियो में जानेंगे। और यहाँ प्रश्न आपका क्लास टेंथ है, एमपी बोर्ड सोशल साइंस की यूनिट छः से बनाया जा रहा है। आइए अब हम प्रश्न को अच्छे से समझते हैं। देखिए, 1857 की क्रांति के जो परिणाम हुए हैं उनके जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो बिंदु हम जानने का प्रयास करते हैं पहले। तो सबसे पहला बिंदु आता है हमारा कि कंपनी राज्य समाप्त। जो कंपनी राज्य था वो समाप्त हो गया, तो पहले लिख देंगे हम कंपनी। दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु के अंतर्गत आएगा हमारा कि प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय। प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय। दो बिंदु हो चुके हैं। पहला बिंदु क्या है? कंपनी राज्य समाप्त। नंबर दो, प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय। और इसके बाद में तीसरा बिंदु के अंतर्गत आता है कि अंग्रेजों ने क्या किया था, भारतीय सेना का फिर से पुनर्गठन किया था। तो लिखेंगे कि भारतीय सेना का पुनर्गठन। क्लियर है? और चौथा पॉइंट भी लिख लेते हैं साथ में कि अंग्रेजों के प्रति कटुता आ गई थी। क्या हुआ था कि जब 1857 की क्रांति के बाद में हमारे भारतीय और जो भाई लोग थे वो अंग्रेजों के प्रति कटुता उत्पन्न उनमें हो गई। तो लिख देंगे चौथा पॉइंट कि अंग्रेजों के प्रति कटुता, अंग्रेजों के प्रति कटुता। देखिए प्यारे बच्चों, वैसे तो मैंने इस यूनिट का आपको पैटर्न बता दिया था, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि इस यूनिट से आपके तीन तीन अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे और दो अंक का एक प्रश्न पूछा जाएगा। फिर भी मैं चार पॉइंट करवाता हूँ, चार नंबर के हिसाब से। यदि एक पॉइंट आप भूल भी जाएं तो या फिर आपको एक आधा पॉइंट कठिन लगे तो उसको छोड़ दीजिए, तीन पॉइंट कंप्लीट करिए। पर मेरे विचार से आप चार पॉइंट करके रखिएगा, क्योंकि जब परीक्षा में तीन अंक का प्रश्न आता है तो यदि एक पॉइंट आप भूल जाते हैं तो उस समय आपके चार पॉइंट में से तीन पॉइंट तो आपके रह जाएंगे, तो उस समय आपके नंबर नहीं कटेंगे। इस कारण से मैं एक पॉइंट हमेशा एक्स्ट्रा करवाता हूँ। जो आपको पसंद आए वो देखिए। देखिए तो इसके बिंदु को फटाफट दोहरा लीजिए कि 1857 की क्रांति के परिणाम क्या हुए। नंबर एक क्या है, कंपनी राज्य समाप्त। नंबर दो, प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय। नंबर तीन, भारतीय सेना का पुनर्गठन। और चौथा है अंग्रेजों के प्रति कटुता। तो सबसे पहला पॉइंट के अंतर्गत आएगा कि अंग्रेजी राज्य समाप्त है। तो इसके अंतर्गत क्या लिखेंगे कि 1857 की क्रांति का यह परिणाम हुआ कि अंग्रेजों का कंपनी राज्य समाप्त हो गया। क्लियर है? क्या बोलेंगे कि 1857 की क्रांति का परिणाम यह हुआ कि अंग्रेजों का कंपनी राज्य समाप्त हो गया। प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय, इसके अंतर्गत क्या लिखेंगे, इस क्रांति के कारण समाज में अनेक प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय हो गए और जिससे क्या हुआ, बेरोजगारी बढ़ी और नौकरियों, नौकरियां प्राप्त करने के लिए प्रतिस्पर्धा बढ़ी। हम्म, क्या बोलेंगे प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय में कि इस क्रांति के कारण समाज में अनेक प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय हो गए और जिससे क्या हुआ, बेरोजगारी बढ़ने लगी और जो सेना भर्ती थी यानी कि सरकारी नौकरी थी वो प्राप्त करने के लिए प्रतिस्पर्धा बढ़ी। और नंबर तीन है भारतीय सेना का पुनर्गठन। तो इस क्रांति के कारण अंग्रेजों, अंग्रेजों ने सेना का फिर से गठन किया और जिसमें अंग्रेजों को तो जो अंग्रेजी उनके जो अधिकारी थे उनको तो उच्च पदों पर रखा गया और भारतीय सैनिकों को नीचे पद पर रखा गया। फिर अंग्रेजों के प्रति कटुता, 1857 की क्रांति के बाद में अंग्रेजों और भारतीयों के बीच में कटुता उत्पन्न हो गई। जो, जो हमारे भारतीय लोग थे वो अंग्रेजों को नफरत की नज़र से देखते थे। तो अंतर्गत आप किस प्रकार लिखेंगे, आइए देखते हैं इसे। देखिए ये आपका प्रश्न था, ये हेडिंग तो आप लिख लेंगे। इसके बाद नंबर एक है कंपनी राज्य समाप्त है। तो 1857 की क्रांति का परिणाम यह हुआ कि अंग्रेजों का कंपनी शासन या राज्य समाप्त हो गया। अब देखिए नंबर दो है हमारा प्रतिक्रियावादी सक्रिय। तो प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय, इस क्रांति के कारण समाज में अनेक प्रतिक्रियावादी तत्व सक्रिय हो गए है, जिससे बेरोजगारी बढ़ने लगी और सरकारी नौकरी प्राप्त करने के लिए प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन बढ़ने लगा। नंबर तीन है भारतीय सेना का पुनर्गठन।
इस क्रांति के कारण अंग्रेजों ने सेना का फिर से पुनर्गठन किया और उच्च अंग्रेजों को उच्च पदों पर रखा जाता था एवं भारतीय सैनिकों को नीचे पदों पर रखा जाता था। चौथा पॉइंट है कि अंग्रेजों के प्रति कटुता। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के कारण अंग्रेजों और भारतीयों के बीच कटुता उत्पन्न हो गई थी, हो गई तथा भारतीय अंग्रेजों को, जो भारत के हमारे लोग थे वो क्या करते थे, अंग्रेजों को नफरत की नज़र से देखते थे। तो बड़ा ही सिंपल था, आप एक या दो बार अंदर पढ़ लीजिएगा, हेडिंग हेडिंग आप नहीं बदलिएगा, मत बदलिएगा, और अंदर वाला आप थोड़ा बहुत बदल के भी लिख सकते हैं। देखिए समझ में आ गया है। तो ये आपका स्क्रीनशॉट लीजिए पहले यहाँ से, और इसके बाद में ये दूसरा और तीसरा पॉइंट साथ में ले लीजिएगा, ये आ जाएगा दूसरा तीसरा, हाँ आ गया, और ये चौथा लास्ट में ये क्लियर है। तो मैंने प्रयास किया प्यारे बच्चों कि आपको अच्छे से कंप्लीट करवा दूं। आ, मैं आशा करता हूं कि ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत तो मैं आपको समझा पाया हूं, और अच्छे से इसे कंप्लीट कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा और अपनी नोट कॉपी में उतार लीजिएगा। धन्यवाद।